नमस्कार गुर्मार्निंग सुबर के साथ प्रचने को हैं आपके साथ मैं हूँ दिपेका यादव बुलिटिन के हम शुरुआत करें उससे पहले जल्दी से पांच मिनिट में 25 पड़ी खबरे पंजाब में प्रधान मंत्री नैंद्र मोदी के सुरक्षा में हुई चूप मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी चीफ जस्टिस एन्वी रमना जस्टिस सुर्यकांत और हीमा कोहली की बैंच मामली के सुनवाई करेगी प्रधान मंत्री नैंद्र मोदी के ने राष्ट्रपती रामनात कोविन से मुलाकात की है और पंजाब में उनके काफिले पर हुए सुरक्षा में हुई चूक के बारे में बताया राष्ट्रपती ने सुरक्षा के गंभीर चूक पर चिंटा जताई है उपराश्ट्रपती एम वेंके एनाईडू ने भी पंजाब दौरे के दौरान सुरक्षा चूग पर पियम मोदी से बात की और गहरी चिंता व्यक्त की पंजाब में पियम के काफिले में सुरक्षा चूग पर केंद्री ग्रेमित्राले ने तीन सदस्य जाच टीम गठित कर दी है अमिर्शा ने समीती से जल्द ही जाच कर रेपोर्ट देने को कहा वही सुरक्षा चूग को लेकर के पंजाब की कॉंग्रिस सरकार के खिराब बीजेपी आज दिल्ली में प्रदशन करेगी पियम मोदी की सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश के सीम योगिया दितनात ने काशी विशुनाद धामे पूजा अर्चना की है दूसरी तरफ मदी प्रदेश के सीम शिवराथ सिंग चौहान ने भी पियम मोदी की दिर्द आयू के लिए हवन और पूजन करते हुए दिखाई दिये देरदून और आजठानी दिल्ली में भी पियम की लंभी उम्र के लिए हवन पूजन और यग्य किया दिया नीट पीजी की काउंसलिंग में OBC आरक्षन की मामली पर सुप्रीम कोट में सुर्वाई पूरी हो चुकी है और इस पूरे मामली में कोट आज फैसला सुना सकता है सभी पक्षों की दलीले सुनने के बाद जस्टिस चंद्रचूर और जस्टिस MS एस बोपना की बैंच ने फैसला सुरक्षत रख लिया है आज भारत में कोरोना वैक्सिनेशन का आकड़ा 250 करोर को छू लेगा देश में वैक्सिनेशन का ये रिकॉर्ट आज बन सकता है कल तक भारत में 149 करोर 57 लाग से ज़ादा डोस दिये जा चुके थे वहीं बढ़ते कोरोना की चलते केंद्र सरकार ने राज्य को पत्र लिकर के मेडिकल व्यवस्ताइं बेहतर करने के निरतेश दिये दिली में एक दिन में कोरोना के 15,097 नए मामले सामने आये हैं 24 घंटे के अंदर बात करें तो 6 मरीजों की मौत हो चुकी है दिली में कोविट की संक्रम अंदर 15.34 फीस्ती के पार पहुँच गए राजधानी में इस वक्त कोरोना की सक्रे मरीजों की संख्या 31,498 हो गई है दिली सरकारी स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया भारत में उमाइट्रॉन का आकड़ा बढ़ गया है पिछली हफ़ते कोरोना की जो मामले सामनी आए थे वो अब तक के सबसे ज़ादा मामली रहे डेब्लो एचो निस पात की चांटारी थी दुनिया भर में कोरोना के केस तेजी से बढ़ रहे हैं इटली में 24 घंटे के अंदर 2,19,441 नई केस मिले वहीं उनाइटेज गंग्डम में कोरोना के 1,89,756 नई केस आम गया है विश्वे स्वास्त स्तंगठन का कहना है कि पिछले सब्ता के दौरान दुनिया भर में कोविट के रिकॉर्ड 95 लाग मामले दर्च किये गया है इटली के अमरिज सर से आई फ्लाइट में 125 याथरी कोरुना पॉजिटिव पाए गये है एरपोर्ट डारेक्टर वीके सेछ ने बताया है कि एरपोर्ट पहुंच्णे पर इन सभी का कोरुना टेस्ट कराया गया था टेस्ट में 125 यात्री कॉजटे पाई गए हैं और इन सभी को क्वारिटीन कर दिया गया है रखनों में अब नाइट कर्फ्यू रात 10 बचे से सुबब 6 बचे तक लागू रहेगा कशा 10 के सभी स्कूल 14 जनवरी तक बंद रहेंगे शादी समारों में अधिक्तम 100 लोगों के शामिल होनी की अनुमती होगी खुले स्तान पर किसी भी आयोचन में अधिक्तम 50 फिस्दी शमता की अनुमती है पाकिस्तान में भी कोरोना और ओमाइक्रॉन के केस में इजाफा हुआ है पाकिस्तान सरकार ने प्रती बंदों को एक बार फिर से लागू करना शुरू कर दिया कराची के कुछ हिस्से में ताला बंदी कर दी गई है अधिकारियों के रुसार कराची लहोर और इस्लामाबाद में अब सौ से अधिक ओमाइक्रॉन मामले आ चुके जमकश्मीर पूलिस ने प्रॉपर्टी डीलर की हत्या में शामिल दो आतंक्यों को गिरफतार कर लिया है दोनों आतंकी लश्करे तयाबा और जैशे मोहमत से जुड़े हुए है पुछताश में दोनों आतंक्यों ने कई खुलासे भी किये आतंक्यों का संबन पाकिस्तान और साओधी एरब के हैंडलरों से निकला है पुली बाइकेस में मुखे आरोपी नीरज बिश्णोई को साथ दिन की पुलिस रमान में भेज दिया गया है दिली पुलिस के साइबर सेल ने आएफसो यूनिट ने आरोपी नीरज बिश्णोई को ड्यूटी मज़स्ट्रेट के खार पर पेश की और इसे पहले दिली पुलिस ने नीरज को आस्वम से गिरफतार किया था कई आरोपी इस मामले में पहले भी गिरफतार हो चुके पटना में पुलिस ने चेकिंग के दोरान कुछ यूवंकों को रुकने के लिए कहा और जब यूवंक नहीं रुके तो पुलिस ने उनकी लाचियों से पिटाई कर दी जिसके बाद गुसाई भीड ने उल्टा पुलिस पर ही हमला कर दिया बताईए जारा है कि जड़प में होमगात के कई जवान जखमी हो गए है इस घरता का वीडियो तीजी से वारल हो रहा है उत्राखंड स्टीफ ने सुप्रीम कोट और सेभी के फर्जी डॉक्यूमेंट्स तयार करके सरकारी गेर सरकारी भूमियों को ठिकाने लगाने वाले गिरों के तीन सदेस्टर को गिरफतार कर लिया है आरोब है कि इन लोगों ने करीब सौ करोड से ज़ादा भूमी की खरीद फिरॉक्त का फर्जी बाड़ा किया जैपूर में पूर्व स्यार्पी असिस्टेंट कमांडिंट विकास जाकर को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है विकास जाकर पुर्व शुक्षा मतरी गोवन्द सिंग जोटासरा के खिलाफ रिफ शहीद स्मारक पर धना दे रहे थे पुलिस ने पुर्व असिस्टेंट कमांडिंट को शांती भंग करने के आरोप में गिरफतार किया मस्यहूर हैडस्टालिस जावेद हवीब की मुश्किलें बढ़ सकती है जावेद हवीब का महिला के सेर्फ पर ठूकने का वीडियो वारल हो रहा है जिसको ले करके महिला आयोग ने यूपी पुलिस से जाचकी मांग की है यूपे के बागपत की रहने वाली एक महिला ने जाविद हभीब के थूखने पर आपत की जदाए लोगसबा और विदानसबा चिनावी खर्च की जो सीमा है उसे बढ़ा दिया गया चीन राजी में अधिक्ताव 70 लाग थी उसे बढ़ा करके 95 लाग कर दिया गया है जब कश्मीर के चार पूर्व मुख्यमंत्रियों की स्सजी सुरक्षा हट सकती है इस कड़ी में फारुख अब्दुल्ला और गुलामनभी आजाद भी शामिल है दरसल केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासर ने 2000 से स्तापित कुलीन एकाई को बंद करने का फैसला किया है और इसलिए SSG सुरक्षा हट सकती है सेने तक्ता पलट की विरोध में एक बार फिर से हजारो सडानी सडक पर उत्रे हैं सेना और प्रदेशन काडियों की बीच जढ़नपी हुई है सेना ने प्रदेशन काडियों पर वाटर कैनन का इस्तमाल किया और आसू गैस की गोले भी फिर भी प्रदेशन कारी विरोध कर क्षटे रहे करू राटो के जन्वर में भारी बर्बारी हो रही है जिसके कारण कटाके में थनक पड़ रही है अभी कुछ दिन पहले ही कुलारोगे जूंगल में आग लगी ती जिससे हजारों घर तबाह हो गई ठे। लेकिन आप बरबारी से लोगों को कंफी रहत that रूस के कजान में हजारों के संख्या में लोग दफ फेस्टिवल ओफ स्नोमैन मनाने के लिए कत्रित हुए फेस्टिवल ओफ स्नोमैन के चौथे वर्ष के आयोचन पर लोगों ने जम्प कर जश्न मनाया इस festival में बर्फ से अलग-अलग अक्रेतिया भी बनाई जमु कश्मीर में लगातार बर्बारी के कारण कई रास्ते बंद कर दिये काए हैं श्री नगर ले राजमार्क को बंद कर दिया गया है और साथी जमू श्रीनगर राजमार्क से बर्फ हटा करकी यातयात एक बार फिर से बहाल कर दिया दिया वह इपुंच में भी भारी बरबारी की बीच नियंतन ब्रेखा पर बीएसफ के जवान पेट्रोलिंग करते हुए नजर आए टेनिस चैंपियन नुवाग जोगीच के उस्ट्रीलिया में प्रवेशन नहीं मिलने पर उनके परिवाने नारास्थी जताई है परिवाने उस्ट्रेलिया के इस व्यवार का विरूत यहाँ पर बेल ग्रेट के निवासियों ने भी जोकोवीच के समर्थन में आवाज उठाई जोकोवीच को उस्ट्रेलिया में प्रवेशन न देने से नारास्थी समर्थ और आगे की खबरों के लिए मेरी सहयोगी जोचना आपको बताएंगी जोचना आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं जोचना ओटो यू शुक्रिया देपिका गुद मॉर्निंग टाइम सावन भारत पर बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का देखिए देश में कोरोना की तीसरी लहर की रफ्तार लगातार बढ़ती जा रही है रफ्तार तेज है मामले जो रात आट विज़ तक के हैं वो एक लाग साथ अजार आट सो अर्टालिस के करीद पहुँच गए हैं आपकड़ा सबसे ज्यादा अगर कई है तो वो महराश्च और दिल्ली में है दिल्ली और महराश्च दोनों राज्जे प्रभावित हैं कल तक कोरोना का जो आँकड़ा है एक लाग साथ अजार आट सो अर्टालिस रहा महराश्च में 36,265 और दिल्ली में 15,097 केस सामने आए हैं देश में 9 महीने बाद फिर एक बार 24 घंटे के नए केस का आँकड़ा एक लाख के पार हुआ है यह हम आपको रात आट बिचे तक का आँकड़ा बता रहे हैं आपको सिर्फ सतर्क करना है कि आप सावधानी बरतते रहे हैं लगातार कल मैरतन बैठके भी हुई है जो नीती आयोक के सदसे हैं वीके पॉल उन्होंने राजनितिक पार्टियों को भी सला दी है कि आप फैसला लीजिए रैलियों पर और जितना कम हूँ उतना कम करने के कोशिश कीज़ेगा क्योंकि पांच राज्यों में विधान सबा चुनाब हैं ऐसे में पिछली बार जब चुनाब हुए थे तो देश में जो एक बड़ा आंकड़ा हमने कोरोना संक्रमितों का देखा था उसके पीछे ये प्रचार भी था तो तीसरी लहर की दस तक लगातार आंकड़ा बढ़ता हुआ एक दिसंबर 2021 को 9765 केस थे 15 दिसंबर को ये मामला ये केसिज आगे और बढ़ते चले गए 31 दिसंबर को 23,000 केसिज हो गए थे 6 जनवरी 2022 एक लाग 7,848 ये रात 8 विज़े तक का आकड़ाम आपको बता रहे हैं आप दिल्ली में जो कोरोना केसिज है जिस तेजी से दिल्ली में ये संक्रमन बढ़ता जा रहे हैं आप नज़र डाली है जरा 1 जनवरी 2700 केसिज सामने आये थे 2 जनवरी को 3194 का आकड़ा दर्च किया गया वहीं 3 जनवरी 4,099 केसिज देखने को मिले थे कोरोना की खतरनाक रफ्तार राजधानी दिल्ली पर भारी है लोगों की चंता बढ़ा रहे है ऐसे में आप से अपील कि आप मास्क लगाए रखी अपने चेहरे पर और साथ ही sanitize भी अपने हाथों को हर समय समय पर करते रहे और अपनी immunity को भी strong रखने की कोशिश कीजिए तो बेताशा बढ़ातरी जो आंकड़ों में हो रहे है वहीं vaccination भी तेजी से आगे बढ़ रहा है 1500 करोड आंकड़ा चूच चुका है vaccination का बच्चों का भी vaccination चुरू हो गया है और 10 तारीक से booster dose भी मिलनी शुरू हो जाएगी बुजर्गों को और आज देश में 1500 करोड का आंकड़ा पूरा हो सकता है तो 1500 करोड के बेहत करीब है यह आंकड़ा 21 October को 100 करोड लोगों का टीका करण हुआ था आज vaccination का आंकड़ा 1500 करोड हो सकता है केंद्रिय स्वास्थे मंत्राले के अनुसार भारत में अब तक 149.57 करोड से ज्यादा टीका लगाया जा चुका है वही 15 प्लस यानि बच्चों का भी vaccination चुरू हो चुका है तीन तारिक से अब तक एक करोड से ज्यादा बच्चों को वाक्सीन दे दी गई है आज भारत 1500 करोड वाक्सीनेशन का एतिहासिक आंकड़ा छुने जा रहा है जब हम तेज होती vaccination रफ्तार की खबर सुनते हैं और इतना बड़ा आंकड़ा अमारे सामने आता है तो इससे कहीना कहीन रहात मिलती है कि सबका vaccination हो रहा है क्योंकि देखे, Health Experts भी सिर्फ एक ही बात बार-बार कह रहे हैं कि अगर आप इस संक्रमन का शिकार हो जाते हैं और अगर आपका vaccination हुआ है तो ये आपकी जान पर भारी नहीं पड़ेगा अब कुछ और डेटा पर हम नज़र डाल लेते हैं देश में देखे कितना vaccination हुआ डबल डोज लेने वालों के जो पॉसंटेज है वो 92 पॉसंटेज है बूस्टर डोज जिन लोगों को मिल चुके है 66 फीसदी आबादी है ओमिक्रॉन से री इंफेक्शन का खत्रा जो है वो डेल्टा से 5.6 गुना ज्यादा है इंपीरियल कॉलेज ओफ लंडन की एक रेपोर्ट बताती है उसके अनुसार हम आपको बता रहें कि डेल्टा से 5.4 गुना ज्यादा है री इंफेक्शन होने का जो खत्रा है उसकी हम जानकारी आपको दे रहें क्योंकि नए वेरियंट ओमिक्रॉन भी देशवर में अपने पैर पसारता जा रहा है हजारों में मामले ओमिक्रॉन के भी सामने आ चुके हैं देशवर से अमरीका में अब तक देखें लोगों को मिली है ब्रिटेन में और 69.5 फीसदी दूसरी डोज लोगों को मिल चुकी है ये ब्रिटेन का आकड़ा हम आपके सामने रख रहे हैं तो प्रधान मंतरी के सुरक्षा में जो चुक हमने देखी बीते दिनों लगा तार उसके बाद राजनेतिक वार पलट वार भी हो रहा है और इस पर जांच भी आगे बढ़ रहे हैं रिपोर्ट आप देखें प्रधान मंतरी के दोरे में सुरक्षा प्रक्षा में इस तरह की लाफर वाही पूरी तरह से अस्वीकार्य है और जवाब देही तैक की जाएगी प्रधान मंतरी मोदी के सुरक्षा में चूप के मामले को तूल पकड़ने के बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने पंजाब के मुख्य मंतरी चरण जीत सिंग चन्नी से फोन पर बातचीत कर घटना की जानकारी ली है चन्नी ने अपनी सरकार का बचाओ करते हुए सोनिया गांधी से कहा है कि पियम मोदी के सुरक्षा में किसी भी तरीके की कोई चूप नहीं हुई है पंजाब पुलिस ने विशेश सुरक्षा दल को पूरा सहीयोग दिया है और यही मामला देश की सरवोच अदालत तक भी कल पहुँचा आज इस मामले पर सुनवाई होनी है एक मिनट में खास रेपोर्ट आप देखे पंजाब में पियम मोदी की सुरक्षा में हुई चूप का मामला सुप्रीम कोट भी पहुँच गया है आज इस मामले को लेकर अदालत में सुनवाई होने वाली है इस मामले की सुबह साड़े दस बजे सुप्रीम कोट में सुनवाई होगी वरिष्ट वकील मनिंदर सिंग ने चीफ जस्टिस के सामने मामला रखते हुए कोट से घटना पर रिपोर्ट तलब करने की मांग की है उन्होंने कहा है कि भविश्य में ऐसी घटनाओं की रोख थाम सुनिश्चित किये जाने की जरूरत है गुरुवार को कोट की कार्यवाही शुरू होते ही वरिष्ट वकील मनिंदर सिंग ने चीफ जस्टिस एनवी रमना की अध्यक्षता वाली बेंच के सामने मामला रखा उन्होंने कहा कि सुरक्षा बंदोवस्त में चूक हुई है इस पर चीफ जस्टिस ने उनसे पूछा कि वो कोट से क्या चाहते हैं मनिंदर सिंग ने जवाब दिया कि मामले से जुड़े सभीर रिकॉर्ड बठिंडा के जिला जजज के पास सुरक्षित रखने का निर्देश दिया जाए आपको बता दें कि जब ये घटना हुई थी तब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी सड़क के रास्ते से जा रहे थे मनिंदर सिंग ने आगे कहा कि हालाज जैसे भी हो ऐसी घटना दोहरा रोकना जरूरी है इस पर चीफ जस्टिस ने उनसे कहा कि वह याचुका की कौपी पंजाब सरकार को सौपे मामले पर आज विचार किया जाएगा तो पंजाब से लोटने के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने राश्तती रामनात कोविन से मुलाकात की है उसके उस खबर के बारे में पूरी जानकारी दी है वही मामद्य परदेश के मुख्य मंत्री शिवराथ सिंग चोहान और यूपी के मुख्य मंत्री योगिया दितनाथ में प्रधान मंत्री की सलामती की कामना की है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को राश्रपती रामनात कोविन से राश्रपती भवन में मुलाकात की और पंजाब में उनके काफिले में हुई सुरक्षा में हुई चूप के बारे में बातचीत की राश्रपती ने सुरक्षा में गंभीर चूग पर चिंता जताई है वही उप राश्रपती M.Bankay and Aidu ने भी पंजाब दोरे के दोरान सुरक्षा चूग पर पियम मोदी से बात की और गहरी चिंता व्यक्त की है वही पियम मोदी की सुरक्षा के लिए यूपी के मुख्यमंतरी योगी आदितिनाथ ने काशिव विश्वनात मंदिर में पूजा अर्चना की और मंतरो चार के साथ ही सीम योगी आदितनाथ ने खुद पियम मोदी की लंबी उम्रे की दुआ करी दूसरी तरफ मद्यपरदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने भी पियम मोदी की दिरगायों के लिए हवन और पूजन करते हुए दिखाई दिये सिर्फ उत्तर प्रदेश और मध्यपरदेश ही नहीं उत्तराखंट की राजधानी देहरादूर में भी पियम की लंबी उम्रे के लिए हवन और पूजन किया गया इसके अलावाद देश की राजधानी दिल्ली में भी पियम की लंबी आयो के लिए यग्गी किया गया तो कोरोना से सबसेज़ ज़्याद प्रभावित अगर कोई राज्य है तो वो महराश्वार दिल्ली है क्या आंकड़ा है इन दोनों राज्यों में एक मिनट की रिपोर्ट पनाज़ दा रिए दिल्ली में एक दिन में कोरोना के 15,097 नए मामले सामने आए हैं 24 घंटे में 6 मरीजों की मौत हुई है जिनने मिलाकर 25,127 लोगों की अब तब कोरोना से मौत हो चुकी है दिल्ली में कोविट की संक्रमन दर्ग 15.34% के पार पहुँच गई है राजधानी में इस वक्त कोरोना के सक्रिय मरीजों की संक्या 31,498 हो गई है दिल्ली सरकार ने सकूलों को बंद करने के साथ ही सभी शातरों को मिड़े मील के लिए सुखा संक्या में बड़ा उच्छाल देखने को मिला है एक जनवरी को दिल्ली में 2796 केस आये थे जिसके बाद ये दिल्ली में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है वही महराश्रा में 24 गंटे में कोरोना के 36,265 नए केस मिले हैं वही संक्रमन के चलते 13 लोगों की जान चली गई है महराश्रा में उमाइक्रोन के भी 79 केस मिले है वही यूपी और उत्राखंड का आकड़ा भी डरा रहा है रिपोर्ट आप देखे उत्तर प्रदेश में 24 घंटे में कोरोना के 3,121 नए मामले सामने आये हैं यूपी के चार जिलों में सबसे जादा मरीज मिले हैं इनमें गौतम बुद्धनगर में 600, वही राजधानी लखनों में 408, मेरट में 401 और गाजियाबाद में 382 केस मिले हैं प्रदेश के बाकी जिलों में भी कोरोना के केस लगा तार बढ़ने लगे हैं जिसके बाद योगी सरकार ने कई पाबंदियां भी लगा दी हैं केंद्रिय मंत्री अनुप्रिया पटेल के पती आशिश पटेल भी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं अपना दल की अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल ने खुद के स्वस्थ होने की जानकारी दी है उत्तराखंड में भी कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली है यहाँ पर 24 घंटे में 630 नए मामले सामने आये हैं वही तीन लोगों की मौत हो गई है स्वास्ति विभाग के हल्थ बुलेटिन के अनुप्रिया उत्तराखंड में कोरोना मरीजों का आकड़ा 3,47,000 को पार कर गया है वही 3,31,756 लोग अब तक स्वास्थ होकर डिश्चार्ज हो चुके हैं फिलाल उत्तराखंड में 1,425 एक्टिव केस हैं राजिके मुख्य सचेव डॉक्र S.S. संधु ने सभी कलेक्टरों को टेस्टिंग बढ़ाने के साथ ही 100% दी वैक्सिनेशन करने के लिए निर्देश दिये हैं वही बूस्तर डोज के लिए भी तैयारी करने को कहा है और इस बीच बड़ी कबर जमो किश्मीर के बढ़गाम से आ रही है बढ़गाम में एंकाउंटर जारी है इस समय और एक आतंकी को सुरक्षाबलों ने ढिखर दिया है बड़ी कामियाभी सुरक्षाबलों के हाथ तगी है बड़ी साजिश को अंजाम दिया जाना था इस आतंकी की तरफ से ये आतंकी किस आतंकी संगठन से जुड़ा है पर दीट क्याप देट है? जिससे यह पता है कि किस तरीके से सुरक्षब, बन्ड ऑपरेशन काउंटे टेरर ऑपरेशन कर रहे हैं, और किसी को भी सर उठाने की नहीं देरेंगे हैं यहां तक बाद यह गर सर उठाने की कोशिशक कर रहा है, उसके सरकुशल दिया जाता है। नहीं है कि एक कोन आतक वादी है लगता है कि यहां पर गुप था लिखी एक अपर्मिशन तभी होगी जब बॉड़ी पूरी तरह से रिटीज करके ऑपरेशन कटम होगा उसके बादी पर से चलेगा को उसा संगठन था फिलहाल यही कह सकता हूं कि ऑपरेशन अभी भी जारी है एक आतक वादी मार दिया गया है और बड़ी कामयाबी सुरक्षा बलोग दिया और एक और बार पाकिस्तार और उनके बारे के आतक वादियो को तचका बहुत बहुत चुक्रिया प्रदीप आप इस खबर पर नजर बना कर रखिए हैर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है एक वीडियो बहुत ज्यादा वाइरल हो रहा है वो एक महिला के एक महिला का हैर कट कर रहे थे उस दरमया उन्हो पानों के गेरे में जावेद रिपोर्ट आप देखें पुलिस से कारवाई की मांगकी है यूपी के बागपद की रहने वाली एक महिला ने जावेद Хबीब के थूखने पर आपत्ति जताई है वीडियो में दावा किया जाatable है कि पटना में लोगों ने पुलिस की पिटाई क्यों कर दी? इस एक मिनट की रिपॉर्ट पर आप नज़र डाले है। पुमगाट के कई जवान जखमी हुए हैं और इस घटना का वीडियो बड़ी तेजी से वाइरल हो रहा है। गुसाई भीड ने पुलिस वालों को जिपसी से बाहर निकाला और उनकी पिटाई शुरू कर दी? बताये जा रहा है कि इस जड़ब के दौरान लोगों ने पुलिस वालों के राइफल भी छीनने की कोशिश की है। इस्थानिय लोगों का आरोप है कि गौरिचा के लाके में पुलिस बार बार चेकिंग के नाम पर आम लोगों को परिशान करती है। खबर जैपूर से है, जैपूर में CRPF के एक पूर्व असिस्टेंट कमांडन को कल गिरफतार किया किया है। क्या है पूरा मामला इस रिपोर्ट में आप देखिया है। कोरोना नियमुका उलंगन भी किया है। जाखड ने भरतियों में ब्रश्टाचार रोक पाने में राजिस्थान सरकार को असफल बताया और पूर्व शक्षा मतरी गोविन सिंग डोटासरा पर धानली में शामिल होने का आरोप लगाया है। इसके साथ ही विकास ने 6 जनव काबर 2016 में जहार खंड के लातेहार जिले में नकसलियों से मुकाबला करते वक्त साथ नकसलियों को मार गिराया था। और इसके साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही बहुत चोटे से ब्रेक के लिए आप रम रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद कुछ और खबरें आप रहे हैं ताइमस नाव नवशार अपिसाथ